हेलो गाइस, कैसे हो आप सब? तो भाई ये है फोर्ड की 2024 की एंडेवर, जिसको वैसे बाहर एवरेस्ट नाम से सेल किया जाता है। तो वीडियो में आगे बढ़ने से पहले बता दूं कि फोर्ड की तो वैसे डोली उठ गई है इंडिया से, लेकिन उसने अपना एंडेवर नाम पेटेंट करवा लिया है। अब आसान भाषा में बोलूं तो
इसके पहले कि कोई और आ जाए मैं जाके चप्पल रख देता हूँ।
हाँ, बिल्कुल ऐसे ही रुमाल रख दिया है। तो इसका मतलब ये बोला जा रहा है कि 2025 तक ford india में वापस आ जाएगी और वो भी एंडेवर के साथ। तो इसमें आपको फ्रंट में सैटन क्रोम ग्रिल मिलेगी, सैटन क्रोम बैजिंग के साथ। नीचे आपको सिल्वर कलर की प्लेट मिलेगी जो कि इसको थोड़ा लग्जरियस लुक ऐड करती है, और स्टैंडर्ड फ्रंट कैमरा और वॉशर मिलेगा साथ में। और यहाँ आपको डे टाइम रनिंग लाइट्स मिल जाएंगी सी लैंप शेप में, और इसी के अंदर एलईडी टर्न इंडिकेटर भी मिलेगा आपको। तो ये परफॉर्मेंस एलईडी मैट्रिक्स हेडलाइट है जो अपने आप मूव होते हैं। और एक चीज जो ये करते हैं, जैसे आप हाई बीम पे चला रहे हो और सामने से कोई कार आ रही है तो ये अपने आप लाइट को लो बीम कर देगा। अब ये उन छपरी लोगों के लिए अच्छा है जो कि लोगों को अंधा कर देते हैं अपनी हाई बीम से। और इसमें आपको एक बैड बॉय इंजन मिलेगा, इसको आप अपने सेगमेंट का छोटा डॉन भी बोल सकते हैं। इसमें V six turbo diesel engine आता है जो कि 184 किलोवाट की पावर जनरेट करता है और 600 एनएम का टॉर्क, क्योंकि ये गाड़ी फोर व्हील ड्राइव के साथ आती है। इसमें टायर की बात करें तो 21 इंच के मशीन फेस्ड अलॉयज मिलेंगे जो कि बहुत क्लासी लग रहे हैं। हालांकि नीचे वाले वेरिएंट से साइज कम होगा, मेरा मतलब टायर का साइज कम होगा। अब वो कितना कम होगा आप कमेंट करके बताओगे। इसके साइड फेंडर पे आपको V6 लिखा हुआ मिल जाता है जो कि ये बताता है कि कितना बड़ा है, मेरा मतलब इंजन का साइज कितना बड़ा है। और यहाँ ओआरवीएम पे आपको दोनों साइड नीचे कैमरा आएंगे क्योंकि इसमें 360 डिग्री कैमरा आता है जो कि मोहल्ले की आंटी की तरह चारों तरफ देख सकता है। और यहीं पे आपको ऊपर सैटन कलर के रूफ रेल्स मिल जाएंगे और यहाँ पे ईस्टर एग का साइन मिलेगा। अब वो क्यों है वो तो भगवान जाने। पीछे आपको दो स्प्लिट सीट्स मिलेंगी जो कि फ्लैट फोल्ड हो जाएंगी। इसमें आपको फर्स्ट रो, सेकंड रो और थर्ड रो तीनों में लेदर अपॉल्स्ट्री मिलेंगी। सेकंड रो में आपको एडजस्टेबल हेडरेस्ट के साथ, नीचे आपको सेकंड रो में एसी के कंट्रोल्स मिलेंगे, यूएसबी सी पोर्ट मिलेगा और फ्रंट में आपको हीटेड और वेंटिलेटेड सीट्स मिलेंगी जो कि इंडिया वाले वेरिएंट्स में हीटेड सीट्स नहीं आएंगी क्योंकि यहाँ गर्मी इतनी है। हाँ, ये गाड़ी लेके आपके रिश्तेदारों की जरूर जल जाएगी, तो ये फीचर उनके लिए। इसमें आपको 10 वे पावर सीटिंग आती है मेमोरी फंक्शन के साथ। इसमें आपको premium leather wrap steering wheel आएंगे और ये भी हीटेड होते हैं। इसमें आपको 12.4 इंच का फुल्ली डिजिटल इंस्ट्रूमेंट क्लस्टर आता है और 12.1 इंच का इंफोटेनमेंट सिस्टम भी आता है क्योंकि साइज मैटर्स। वैसे इस स्क्रीन को हम टीवी बोलेंगे आज से। और फॉर्च्यूनर में आपको जहां हार्ड प्लास्टिक और लेदर दोनों मिलता है, कंपेरेटिवली इसमें आपको ज्यादा लेदर interior मिलता है। इसमें डैशबोर्ड पे भी एडजस्टेबल interior लाइटिंग आएंगी जो रात में कुछ ऐसी लगती है। नीचे आपको ड्राइव मोड्स मिल जाएंगे क्योंकि ये गाड़ी फोर व्हील ड्राइव के साथ आती है, two high, four high, four low, और ये ten speed automatic gear box है। और यहाँ पे कैमरा एक्सेस करने का बटन इसका बहुत ही अमेजिंग फीचर है। ये जो भी आप मोड ऑन करेंगे उसको एनिमेट करके बताएगा। Eco mode, tow mode, mud यानी कीचड़ वाला मोड, सैंड मोड। और इसमें वो चीज आती है जो फॉर्च्यूनर में शायद इस जन्म में तो देखने को ना मिले, वो है पैनोरामिक सनरूफ, इलेक्ट्रिक टिल्ट और स्लाइड के साथ। तो एस्टिमेटेड है कि ये गाड़ी 2025 के स्टार्टिंग में launch हो जाए इंडिया में और फोर्ड इसी से कमबैक करेगा। और इसका price स्टार्ट होगा 37 लाख एक्स शोरूम से। तो भाई अगर वीडियो अच्छी लगी तो लाइक कर देना और कमेंट करके बताना कि ये या फॉर्च्यूनर, और चैनल को सब्सक्राइब कर देना। बाय।